नमस्कार दोस्तों, सर्दियों का सीज़न है। उत्तरी भारत में इन दिनों बड़े ही कड़ाके की ठंड हो रही है। सभी लोग तरह तरह से अपने शरीर को गर्म रखने की कोशिश करते हैं। वैसे भी अभी लोहड़ी और संक्रांति का पर्व आने वाला है। इस पर्व पर हम तरह तरह की तिल से बनने वाली रेसिपीज़ बनाते हैं, क्योंकि तिल बहुत ही स्वादिष्ट तो लगता ही है, उसके अलावा हमारी बॉडी को गर्म रखता है और बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस भी होता है। तो दोस्तों, आज इसी श्रृंखला में मैं तिल मावा के लड्डू बनाऊंगी, लेकिन बड़े ही आसान तरीके से, जिसे देखकर आप बहुत जल्दी और आसानी से इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आइए दोस्तों, देखते हैं बहुत जल्दी बनने वाले इन तिल मावा के लड्डू को हम कैसे बना करके तैयार करते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए ये मैंने देशी तिल लिए हैं। इन्हें कोरा तिल भी कहते हैं। इसका छिलका उतरा हुआ नहीं होता है। इसे मैंने साफ धोकर सुखाकर अच्छे से तैयार कर लिया है। ये वज़न में 500 ग्राम है। वैसे तो मैं कम तिल के बनाऊंगी लड्डू, लेकिन मैं तिल एक साथ भून कर रख लेती हूँ। इसे लोहे की कढ़ाई में डाल दिया है और लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इन तिल को मैं रोस्ट कर लूँगी। थोड़ी देर बाद देखिए ये तिल हमारे फूल गए हैं। देखिए अच्छे से ये तिल फूल गए, यही इनके भुनने की पहचान है। उसके अलावा इसकी आवाज़ सुनिए, देखिए तिल हमारे चटकने लगे हैं। इसका मतलब तिल हमारे अच्छी तरह से भुनकर तैयार हैं। अब गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और इन्हें थोड़ी देर और चला लीजिए। हमारी कढ़ाई अभी गर्म है। इन भुने हुए तिल में से ये मैंने डेढ़ कटोरी तिल ले लिया है। वज़न में ये लगभग 200 ग्राम है। ये तिल कम्प्लीटली ठंडे हो चुके हैं। अब मैं मिक्सी में डालकर इन्हें पल्स मोड में इस तरीके से कोरसली पीस लूँगी। देखिए इनमें कुछ दाने साबुत हैं और कुछ दरदरे पिस चुके हैं। बस हमें इसी तरह के तिल को पीस करके तैयार करना है। साथ में मैंने ये डेढ़ कटोरी तगार ले लिया है, जिसे करारा भी कहते हैं, या यूँ समझ लीजिए मोटा बूरा है। ये वज़न में लगभग 250 ग्राम है। ये डेढ़ कटोरी मैंने मावा लिया है। मैंने मलाई से घी निकाला था, उस दौरान ये मावा निकला है। ये भी डेढ़ कटोरी है। यानी कि हमारी तिल, बूरा और मावा तीनों इक्वल मात्रा में है। ये दरदरी कुटी हुई मैंने चार इलायची ले ली है। इनसे हमारे लड्डुओं का जायका तो बढ़ेगा ही, साथ में ये डाइजेशन में भी हेल्प करती हैं। अब कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे। सिर्फ हमें एक चम्मच घी ही इस्तेमाल करना है और इसे धीमी फ्लेम पर मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने पर जो हमारा मावा था उसे हम इस कढ़ाई में डाल लेंगे और इसे तोड़ते हुए, प्रेस करते हुए मावे को अच्छी तरह से भून लेंगे, क्योंकि मावा सर्दियों में एकदम जम जाता है। देखिए मावा हमारा अच्छी तरह से भुन के तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इस भुने हुए मावे को जो हमने कोरसली तिल पीस के रखा था उसके ऊपर डाल देंगे और अच्छी तरह से इस तरीके से इसे दबा लेंगे। दोस्तों, इसे हम हाथ से अच्छी तरह से मसल मसल के तिल में मिला करके तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। अब ये हल्का ठंडा भी हो गया है। अब जो हमने बूरा लिया था उसे डाल लेंगे और साथ में ये कुटी हुई इलायची भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिला करके तैयार करेंगे। देखिए हमारा मिश्रण अच्छी तरह से मिलके तैयार है। अब हम इसे परात में एक तरफ इकट्ठा कर देंगे और इस तरीके से दबाते हुए लड्डू बना करके तैयार करेंगे। यहाँ एक बात ध्यान देने योग्य है, इस मिश्रण को हमें कम्प्लीटली ठंडा नहीं करना है, वरना हमारे लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। देखिए हमारा लड्डू बन करके तैयार है। आइए एक लड्डू बना करके और दिखाती हूँ। जितना बड़ा हमें लड्डू बनाना है उसी हिसाब से ये सामग्री ले लीजिए और दबाते हुए लड्डू तैयार कीजिए। लीजिए हमारे सभी तिल मावे के लड्डू बन करके तैयार हैं। देखिए कितने शानदार तिल मावे के लड्डू बन करके तैयार हुए हैं। इन लड्डुओं को कम्प्लीटली ठंडा होने पर एक ढक्कन वाले डिब्बे में भर के रख लीजिए और आराम से बिना फ्रिज में रखे पंद्रह से बीस दिन तक खा सकते हैं, क्योंकि हमने मावे को घर में तैयार किया है और मावे को अच्छी तरह से गोल्डन भून लिया था, तब उस मावे से हमने इन लड्डुओं को बना करके तैयार किया है। तो दोस्तों, मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार आप भी तिल मावे के लड्डू बनाकर तैयार कीजिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, मेरे चैनल पर तिल गुड़ के लड्डू, तिल बाजरे गुड़ वाली टिक्कियाँ, तिल की बर्फ़ी, तिल की गजक की रेसिपी भी है। उसके लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर विजिट कीजिएगा। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद।